Good evening दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? I hope कि आप लोग सब बहुत ही अच्छे होंगे। आपका स्वागत है एक बार फिर से PendulumEdu के यूट्यूब चैनल पे, और आज हम डिस्कस करेंगे Static GK के कुछ बहुत ही important questions को। तो जल्दी से आप लोग जुड़ जाइए ताकि सेशन को स्टार्ट किया जा सके। तो जैसा कि आप लोग सबको पता है कि जनरल अवेयरनेस क्लास की सीरीज चल रही थी CGL tier 2 के लिए, और उसमें आज हम डिस्कस करेंगे Static GK के कुछ important questions को। इस Static GK वाला जो सेशन होगा इसमें कुछ हम इंडियाज़ के फर्स्ट, इंडियाज़ के लॉन्गेस्ट, लार्जेस्ट, वर्ल्ड के कुछ ऐसे क्वेश्चंस को हम इसमें लेंगे। इस सेशन को स्टार्ट करने से पहले कुछ और बातें मैं आपको बता दूं कि हमारी न्यू बुक्स आ चुकी हैं, आप इसको परचेज कर सकते हैं हमारी वेबसाइट PendulumEdu से। आपको जाना है हमारे वेबसाइट PendulumEdu पे और वहाँ जाना है आपको e-book सेक्शन में। आपको e-book सेक्शन में जाने के बाद ये पेज खुल के नजर आएगा, जहाँ पे आपको मिलेगा जुलाई से दिसंबर तक का Current Affairs, English और हिंदी दोनों में अवेलेबल है। इसके अलावा जो हमारी Banking Awareness Half Yearly है वो English में अवेलेबल है, आप इसको परचेज कर सकते हैं। जो मंथली मैगजीन है हमारी वो भी यहाँ पे आपको मिल जाएगी। तो चलिए इस सेशन को स्टार्ट करते हैं। नमस्ते सीजीएल एस्पिरेंट। तो चलिए स्टार्ट किया जाए इस सेशन को। पहले क्वेश्चन पहले क्वेश्चन ये है। हाय सुमित, हेलो। आप आ, हम ये बुक जो है आप हमारी वेबसाइट से ही अभी परचेज कर पाएंगे। कुछ जगह अवेलेबल है बट सब जगह अवेलेबल ये बुक अभी मार्केट में आपको नहीं मिल पाएगी, तो आप हमारी वेबसाइट से इजीली परचेज कर सकते हैं। हाय तनिषा। तो चलिए पहला क्वेश्चन है कि who is the first women chief minister of a state. तो पहली महिला मुख्यमंत्री किसी राज्य की कौन सी थी? ऑप्शन है आपके पास उज्ज्वला रानी, ममता बनर्जी, सुचेता कृपलानी या फिर सरोजिनी नायडू।
तो चलिए सी जिन्होंने बताया है उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है, तो C is the correct answer. आगे बढ़ते हैं। Who was the first women Lok Sabha speaker? तो पहली वुमेन लोकसभा स्पीकर कौन थी? ऑप्शन है आपके पास इंदिरा गांधी, सुचेता कृपलानी, मीरा कुमार या फिर सुमित्रा महाजन। तो कोई बताएगा कि फर्स्ट वुमेन लोकसभा स्पीकर, पहला पहली वुमेन लोकसभा स्पीकर कौन थी? इसका करेक्ट आंसर है that is option C Meera Kumar. तो सी इसका करेक्ट उत्तर है। आगे बढ़ते हैं कि who is the first women जज of Supreme Court of India. तो पहली महिला वुमेन जज Supreme Court of India की कौन थी? पहली महिला जज सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया की कौन थी? ऑप्शन है आपके पास justice Fatima M Beevi, justice Anna A Chandy, justice Leela Seth या जस्टिस अंजलि जैन। तो कोई बताएगा कि इसका करेक्ट आंसर क्या है? फर्स्ट वुमेन जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट। तो चलिए आंसर इसका करेक्ट ए है, that is Fatima बीबी। लेकिन यहाँ पे अगर सिर्फ पूछें कि फर्स्ट वुमेन जज, फर्स्ट वुमेन जज अगर पूछे तो आंसर ये हो जाएगा जस्टिस एना चैंडी। ठीक है, कि अगर केवल ये पूछे कि फर्स्ट वुमेन जज तो एना चैंडी और फर्स्ट वुमेन जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट तो जस्टिस फातिमा एम बीबी। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। Who was the first chief justice of India? पहले चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कौन थे? ऑप्शन है आपके पास justice Bhubaneswar Prasad Sinha, justice Harilal J Kania, justice Sudhir Ranjan Das, justice Kailash Nath Wanchoo. तो आप में से कोई बताएगा कि इसका करेक्ट आंसर क्या है कि पहले मुख्य न्यायाधीश कौन थे, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया। जैसे अभी फिफ्टीथ है ना, अभी D Y Chandrachud fiftieth chief justice of India है, ठीक है। इससे पहले यू यू ललित थे, लेकिन हम यहाँ पे पूछ रहे हैं कि पहले कौन थे, तो इसका करेक्ट आंसर है, कोई बताएगा इसका correct answer chief justice of India, that is option B. ठीक है, ये जरूर याद रखिएगा, कई बार पूछा जा सकता है आपको। इनका नाम था justice Harilal J Kania, Harilal J Kania, B is the correct answer.
तो चलिए आगे बढ़ते हैं। Who was the first Indian to win a Nobel Prize? तो ये तो काफ़ी इजी क्वेश्चन है कि कौन पहले थे जिन्होंने नोबेल प्राइज जीता था इंडिया के। तो ऑप्शन आपके पास रविन्द्रनाथ टैगोर, जवाहरलाल नेहरू, अमर्त्य सेन या फिर जे आर डी टाटा। तो नोबेल पुरस्कार जीतने वाले पहले भारतीय कौन थे? ऑप्शन है आपके पास रविन्द्रनाथ टैगोर, जवाहरलाल नेहरू, अमर्त्य सेन या फिर जे आर डी टाटा। तो कोई बताएगा इसका करेक्ट आंसर क्या है? First Indian to win the Nobel Prize वो थे Jawaharlal sorry Rabindranath Tagore, that is option A. Literature में मिला था इनको 1913 में, ठीक है, 1913 में इनको मिला था, लिटरेचर में अवार्ड मिला था, ठीक है। First Asian to be awarded और फर्स्ट इंडियन भी थे। Option A is the correct answer. Who is the first Indian to get Jnanpith Jnanpith award? तो who is the first Indian to get Jnanpith award? तो ज्ञानपीठ अवार्ड जो है एक, हाँ थोड़ा लेट आता है मेरे पास, थोड़ा लेट आता है कि who is the first Indian to get Jnanpith award. Option है आपके पास शंख घोष, केदारनाथ सिंह, अमिताभ घोष, जी शंकर कुरूप। तो पहले इंडियन कौन थे जिन्होंने ज्ञानपीठ पुरस्कार जीता है? ऑप्शन आपके पास शंख घोष, केदारनाथ सिंह, अमिताभ घोष, जी शंकर कुरूप। तो डी बिल्कुल सही आंसर है, जिन्होंने भी डी बोला है उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। तो D is the correct answer. Which is the longest bridge in India? तो सबसे लॉन्गेस्ट लंबा पुल कौन सा है? मैंने आपको बताया था पहले भी। ऑप्शन आपके पास महात्मा गांधी सेतु पुल, Bogibeel bridge, doctor Bhupen Hazarika bridge, Vikramshila Setu. तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? लॉन्गेस्ट ब्रिज इन इंडिया ये है डॉ-, सी डॉक्टर भूपेन हजारिका ब्रिज, या फिर इसको ढोला सडिया ब्रिज भी कहा जाता है, ढोला साडिया ब्रिज, ठीक है। कौन से रिवर के ऊपर है? तो ब्रह्मपुत्र।
ठीक है, आसाम में है और इसकी लंबाई टोटल है 9.15 किलोमीटर। तो ये जरूर ध्यान रखिएगा, तीन चीज, ब्रह्मपुत्र रिवर पे है आसाम में और 9.15 किलोमीटर। सी करेक्ट आंसर है इसका। Which is the largest country in the world in terms of area? तो सबसे बड़ी कंट्री कौन सी है एरिया के टर्म्स में अगर हम बात करें तो? एरिया के टर्म्स में अगर बात करें तो सबसे बड़ी कंट्री कौन सी है इंडिया में, सॉरी मतलब वर्ल्ड में, कोई बताएगा? क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सबसे बड़ा देश कौन सा है? संयुक्त राज्य अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, ब्राजील या फिर रूस? तो इसका correct answer that is D, Russia, बिल्कुल सही है। कोई बताएगा इंडिया कितने नंबर पे है? इंडिया एरिया वाइज कितने नंबर पे है? तो इंडिया है सेवेंथ नंबर पे। एक बार पूरी लिस्ट देख लेते हैं हम। सबसे ऊपर है रशिया, ठीक है, फिर है कनाडा, फिर है यूएस, फिर है चाइना, फिर ब्राज़ील, फिर ऑस्ट्रेलिया, फिर इंडिया, ठीक है। तो मैक्सिमम आपको इतना ध्यान रखना है, ठीक है, कि फर्स्ट पे है रशिया, फिर सेकंड पे कनाडा, फिर थर्ड पे यूएस, फोर्थ पे चाइना, फिफ्थ पे ब्राज़ील, सिक्स्थ पे ऑस्ट्रेलिया, सेवेंथ पे इंडिया। चलिए आगे बढ़ते हैं कि which is the highest gallantry award in India. तो हाईएस्ट गैलेंट्री अवार्ड कौन सा है इंडिया में? हाईएस्ट गैलेंट्री अवार्ड कौन सा है भारत में? ऑप्शन आपके पास परमवीर चक्र, महावीर चक्र, शौर्य चक्र या फिर वीर चक्र। Which is the highest gallantry award in India? Paramvir Chakra, Mahavir Chakra, Shaurya Chakra या फिर वीर चक्र। तो इसका करेक्ट आंसर है परमवीर चक्र, ठीक है। आपने कई बार सुना भी होगा कि जो बहुत ही मतलब शहीद हो जाते हैं और मतलब बहुत अच्छा साहसी काम करते हैं उनको मिलता है परमवीर चक्र। Which is the longest national highway of India? तो longest national highway of India कौन सा है? ऑप्शन है आपके पास N H thirty two, fifty six, forty four या two thirty two. Longest national highway of India.
तो इसका correct answer that is C, N H forty four. ये पूरा कश्मीर से कन्याकुमारी, श्रीनगर से कन्याकुमारी तक है पूरा। अगर लेंथ की बात करें तो four one one two kilometre length है, four one one two kilometre. आप लोगों को दिख रहा है कि नहीं? ये अगर नहीं दिख रहा है तो मैं जूम कर लेता हूँ एक बार। Four one one two kilometre, ठीक है, श्रीनगर से कन्याकुमारी तक है। क्लियर बात? आगे बढ़ते हैं। Which is the deepest lake in the world? तो सबसे गहरा लेक कौन सा है, गहरा झील कौन सा है? ऑप्शन है आपके पास नाइसा लेक या फिर वोस्ताक झील या फिर कैस्पियन सागर, कैस्पियन सी या फिर लेक बैकाल। लेक बैकाल, हाँ आपको बताना है कि which is the deepest lake in the world. Option है आपके पास lake Nysa, lake Vostok, Caspian Sea, lake Baikal. तो इसका करेक्ट आंसर है डी, लेक बैकाल। तो लेक बैकाल जो है ये रसिया, यहाँ आपको रसिया दिख रहा है, ये है रसिया, ठीक है, और यहाँ है लेक बैकाल। ये लेक बैकाल दिखा आपको? ये जो नदी ये दिख रहा है पूरा, ये है लेक बैकाल यहाँ। क्लियर बात? तो रसिया में ही है ये। आगे बढ़ते हैं। Which is the busiest ocean in the world? तो which is the busiest ocean in the world, ये एसएससी में पहले भी आया हुआ क्वेश्चन है कि कौन सा सबसे व्यस्त महासागर है। ऑप्शन है आपके पास Atlantic Ocean, Indian Ocean, Pacific Ocean या फिर आर्टिक ओशन। तो ये इसका करेक्ट आंसर है that is option A, Atlantic Ocean. A is the correct answer. ठीक है, आगे बढ़ते हैं कि who is known as the father of Indian space programme. तो father of Indian space programme किनको कहा जाता है? ऑप्शन आपके पास doctor Vikram Sarabhai, doctor Satish Dhawan, doctor Homi J Bhabha, doctor Krishna Swamy Kasturirangan. तो ये थे डॉक्टर विक्रम साराभाई और A is the correct answer. इनको कहा जाता है father of Indian space programme.
ठीक है, तो ए इसका करेक्ट आंसर है। इंडियन स्पेस प्रोग्राम के पिता या जनक किसको कहा जाता है? विक्रम साराभाई को। तो आगे बढ़ते हैं। The first satellite of India sent to space was, तो इंडिया ने पहली सैटेलाइट जो भेजी थी उसका नाम क्या था? ऑप्शन है आपके पास भास्कर, रोहिणी, आर्यभट्ट या फिर Apple. First satellite of India sent to space was, कौन था पहला सैटेलाइट जिसको भारत ने भेजा था स्पेस में? जो लोग भी ऑनलाइन है या जो लोग इस सेशन को देख रहे हैं, मेरा उनसे रिक्वेस्ट है कि इस सेशन को लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। इसके अलावा जो हमारा टेलीग्राम का चैनल है जिसका कि लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप उसको भी ज़रूर ज्वाइन कीजिए। तो इसका करेक्ट आंसर है that is option C, Aryabhata. Aryabhata जो एक बहुत बड़े मैथमेटिशियन थे, उनके नाम पे ही ये सैटेलाइट था। तो C is the correct answer. Which country is not the member of BRICS association? ये तो काफ़ी इजी क्वेश्चन है, आपको सबको बताना चाहिए। ऑप्शन आपके पास South Africa, Canada, China, India. तो इसका करेक्ट आंसर है बी, बाकी सारे ब्रिक्स के मेंबर है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं कि which city is known as city of destiny in India. तो किस सिटी को सिटी ऑफ डेस्टिनी कहा जाता है भारत में? नियति का शहर कहा जाता है किस सिटी को? ऑप्शन है आपके पास अमरावती, विशाखापट्टनम, जयपुर या फिर कोझिकोडे। आपको एक हिंट देता हूं कि आज इस सिटी के बारे में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट खबर आई है जो इसका इतिहास बदल देगी, जो इसके फ्यूचर बदल देगी, और वो मतलब कि समझिए कि एक अलग ही चैप्टर होगा इस सिटी के इतिहास में। तो आपको बताना है कि which city is known as city of destiny. Correct answer है that is option B, Visakhapatnam. तो मैंने ऐसा क्यों कहा कि आज ये आज एक ऐसी खबर आई है जो इसका इतिहास बदल देगी, क्योंकि आज बोला गया है कि आंध्र प्रदेश की राजधानी अमरावती नहीं बल्कि विशाखापट्टनम होगी। ठीक है, तो आज सीएम ने ऐलान किया है कि विशाखापट्टनम ही आंध्र प्रदेश की राजधानी होगी। जैसा कि आप लोग सबको पता था कि पहले ये अमरावती को बनाया जा रहा था। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। Which country is not the member of SAARC? तो सार्क का कौन सा मेंबर नहीं है आपको हाँ, न्यूज़ बता तो दिया ही आपको कि यही न्यूज़ आई है कि अमरा मतलब विशाखापट्टनम को आंध्र प्रदेश का कैपिटल बनाया जाएगा। सार्क का मेंबर कौन सा नहीं है? तो अफगानिस्तान, म्यांमार, भूटान या नेपाल। करेक्ट आंसर है दैट इज बी, म्यांमार इसका मेंबर नहीं है, बाकी सारे मेंबर है। टोटल आठ मेंबर है। ठीक है, देख लेते हैं कौन कौन से। अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, मालदीव, नेपाल, पाकिस्तान, श्रीलंका। आगे बढ़ते हैं। Who was the first woman to receive the Bharat Ratna? तो कौन से पहली महिला थी जिनको भारत रत्न अवार्ड मिला था? भारत रत्न जो कि इंडिया का सबसे बड़ा अवार्ड है, वो किसको मिला था? ऑप्शन आपके पास लता मंगेशकर, इंदिरा गांधी, प्रतिभा पाटिल या फिर मदर टेरेसा। कोई बताया इसका correct answer? Correct answer that is B, Indira Gandhi को ये अवार्ड मिला था। इंदिरा गांधी को पहली महिला है जिन्होंने जिनको भारत रत्न का पुरस्कार मिला था। चलिए आगे बढ़ते हैं। The National Police Academy is located at, तो नेशनल पुलिस एकेडमी कहाँ लोकेटेड है? अबू रोड, देहरादून, हैदराबाद या फिर बैंगलोर? तो इसका करेक्ट आंसर है हैदराबाद में। तो नेशनल पुलिस एकेडमी है हैदराबाद में। तो चलिए आगे बढ़े कि India became the member of United Nation in the year. तो भारत संयुक्त राष्ट्र का सदस्य कब बना? ऑप्शन है आपके पास 1944, 45, 47 या फिर 52। तो इंडिया बना यूएन का मेंबर 1945 में, जिस साल यूएन बना था इसी साल यूएन भी बना था और इंडिया भी इसी साल इसका मेंबर बना। 1945, B is the correct answer. आगे बढ़ते हैं कि who was the elected, who was the first elected, थोड़ा सा गड़बड़ हो गया, who was the first elected secretary general of the United Nation. तो संयुक्त राष्ट्र के प्रथम महासचिव किसे चुना गया था? ऑप्शन है आपके पास Trygve Helvend Lie, Kofi Annan, Ban Ki Moon, Kurt Waldheim. तो आप में से कोई बताएगा कि पहले सेक्रेटरी जनरल कौन थे यूएन के? इसका करेक्ट आंसर है that is option A, Trygve Helvend Lie.
कॉफी अन्ना नहीं, फर्स्ट लाई। ये इस बार क्वेश्चन आया भी था सीजीएल में, इसी बार आया था। Who is the, uh, which is the largest national park in India? तो सबसे बड़ा नेशनल पार्क भारत में कौन सा है? ऑप्शन आपके पास Indravati national park, Jim Corbett, Hemis national park या फिर नामदाफा नेशनल पार्क। कौन सा था, कौन सा है सबसे बड़ा नेशनल पार्क? इंद्रावती छत्तीसगढ़ में है, नहीं, जिम कॉर्बेट उत्तराखंड, ठीक है। हेमिस नेशनल पार्क है जे एंड के, जम्मू कश्मीर में, और सी इज द इसका करेक्ट आंसर है। ये सबसे बड़ा नेशनल पार्क है। क्लियर बात? तो ये सेशन यहीं एंड हुआ। तो इस, आ, thank you for joining this session. मेरा एक बार फिर से रिक्वेस्ट है कि आप लोग सेशन को लाइक ज़रूर करें और चैनल को।